नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। फिरोजाबाद के कॉलेज प्रशासन में उस समय हड़कंप मच गया जब कॉलेज के गेट पर धूप में खड़ी छह सात छात्राएं बेहोश होकर गिर पड़ी। आनन फानन में बेहोश छात्राओं को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनका उपचार किया जा रहा है।
फिरोजाबाद के थाना उत्तर क्षेत्र से दाऊ दयाल इंटर कॉलेज का है, जहां कॉलेज का समय 10 बजे था और कुल छात्राएं 10 बजे पहुंची। इस पर कॉलेज प्रशासन ने कॉलेज का गेट बंद करवा दिया और कॉलेज आई कुछ छात्राएं गेट के बाहर खड़ी रही। धूप के तेज होने के कारण कुछ ही देर में छह से सात छात्राएं बेहोश होकर गेट पर ही गिर पड़ी। इस घटना की जानकारी कॉलेज प्रशासन को मिलते ही हड़कंप मच गया और आनन फानन में सभी बेहोश छात्राओं को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां सभी छात्राओं का उपचार कराया जा रहा है। BCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश के जनपद महोबा में आज जय जवान जय किसान पद यात्रा निकाली गई। आपको बता दें कि किसान विधेयक बिल के खिलाफ जिला कांग्रेस कमेटी के कार्यकर्ताओं ने रोड शो किया।
जनपद महोबा में आज जिला कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्ष तुलसीदास लोधी के नेतृत्व में किसान विरोधी कानून को वापस लिए जाने के संबंध में महोबा के आम्बेडकर से आज जय जवान जय किसान पद यात्रा निकाली गई। आपको बता दें कि किसान विरोधी बिल को वापस लिए जाने के संबंध में तीन किलोमीटर की यात्रा महोबा नगर में निकाली गई है। BCN NEWS के लिए महोबा से नितिन नामदेव की रिपोर्ट।
करीब चार बजे एक विचाराधीन बंदी ऋषि कुमार यादव पुत्र अजब सिंह यादव निवासी चंद्रहंस की मध्या थाना नगला खंगर, जो अपनी ही पत्नी की हत्या का आरोपी है, वह आरोपी आरक्षी महावीर सिंह की मिलीभगत से भाग गया। इस घटना की सूचना करीब साढ़े पाँच बजे मिली है। सिपाही को सस्पेंड करते हुए हिरासत में लिया गया है। अग्रेतर कार्रवाई जारी है। इस घटना के संबंध में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक फिरोजाबाद के अजय कुमार द्वारा अधिक जानकारी दी गई। BCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।